सभी छात्रों को मेरा नमस्कार। आठवां पाठ देखते हैं हम। इस कहानी में एक प्रजावत्सल राजा का वर्णन है। राजा प्रजा की कठिनाइयों में हमेशा उसकी मदद के लिए तत्पर रहते हैं। तो इस एक राजा के बारे में यहाँ पे हमको बताया है। देखते हैं हम कि क्या बात है, क्योंकि पूरा पाठ देखेंगे तभी पता चलेगा क्या है। ठीक है। राजा भोज बजे बड़े प्रजावत्सल थे। भोज राजा के बारे में तो हमने सुना ही होगा, ठीक है ना, कि वो कि प्रजा के बारे में ही सोचते हैं। वे स्वयं राज्य में घूम घूम कर प्रजा की कठिनाई को देखता और देखा करते हैं और उन्हें यथासंभव दूर किया करते हैं। तो राजा क्या, क्या करते हैं कि प्रजा को हर बार मदद करते हैं। घूम घूम कर वो स्वयं प्रजा को जो भी मुश्किलें होती है वो दूर करते हैं। तो देखते हैं, एक दिन राजा अपनी रानी के साथ रथ पर सवार होकर राज्य का भ्रमण कर रहे थे। वे राजधानी से बहुत दूर निकल गए। उन्होंने देखा कि एक खेत में एक किसान हल जोत रहा है, मगर उसके हल में एक ही बैल है। दूसरे बैल के स्थान पर उसके स्त्री हल खींच रही है। राजा भोज ने रथ को रोका और किसान के पास जाकर बोला, भले आदमी, तुम यह क्या अत्याचार कर रहे हो? भला कहीं स्त्रियों को भी हल में जोता जाता है? तो क्या हुआ कि एकदम भ्रमण करते करते वो एक खेत में जा पहुंचे। वहां पे देखा तो एक किसान है, वो अपने खेत में हल जोत रहा है। तो हल जोत जोता है, वहां पे एक जगह पे बैल है और दूसरी जगह पे बैल होना चाहिए, पर क्या है, उसकी पत्नी है। तो राजा को रह न राजा रह न सके। वो उन्होंने पूछ लिया कि भले आदमी, यह क्या कर रहे हो तुम? यह कैसा अत्याचार है कि कोई स्त्री को भी यहाँ पे जोत सकता है? तो क्या उत्तर है उसका, देखते हैं। मेरा एक बैल मर गया है, दूसरा बैल खरीदने के लिए मेरे पास धन नहीं है। अगर खेत ना जोता तो मैं खाऊंगा क्या? कहकर किसान पुनः अपने कार्य में लग गया। उसे क्या पता था कि उसे बात करने वाला कौन है। राजा ने कहा, अरे भाई जरा सुनो तो, जो कहना है मेरे साथ साथ चलते कहो, मेरा क्या क्यों रोकते हो? किसान ने कहा, तो क्या हुआ कि किसान को तो पता नहीं है कि उसके साथ जो चल रहे हैं, बात कर रहे, वो राजा भोज है, ठीक है, कोई की वेश बदल के आए थे। किसान ने जवाब दिया कि मेरा दूसरा बैल है वो मर गया है और दूसरे बैल खरीदने के मेरे पास पैसे भी नहीं हैं। अगर मैंने अभी दाना नहीं यहाँ पे बोया तो फसल क्या होगी, ठीक है ना, इसीलिए मुझे ये कार्य तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। अगर तुमको बात करनी है तो तुम मेरे साथ साथ चलो और बात करो, मेरे पास समय नहीं है। देखते हैं आगे।
राजा भोज उसके साथ साथ चलने लगे। अपने काम के प्रति किसान की लगन देखकर राजा भोज बहुत प्रभावित थे। वह बोले, भले आदमी, इस प्रकार तो तुम्हारी पत्नी थक जाएगी और थकावट की वजह से कोई दूसरा कार्य भी कर नहीं सकेगी। तो क्या हुआ? राजा बोले कि यार तू तो यहाँ पे अपनी पत्नी को यहाँ पे बैल की जगह पे जोत रहा है, वो तो थक जाएगी और दूसरा काम भी नहीं कर पाएगा, तो क्या करेगा तू? किसान बोला, तो फिर तुम ही बताओ मैं क्या करूँ? तो क्या बोला, राजा को बोला कि फिर तुम ही बताओ क्या करूँ मैं? राजा ने कहा, तुम मेरे साथ चलो, मैं अपना एक बैल तुम्हें दे देता हूँ, मगर इतनी देर मुझे काम रोकना पड़ेगा, तुम्हें बेल ला दो। किसान बोला। तो क्या हुआ, राजा ने कहा कि तुम मेरे साथ चलो, मैं अपना बैल तुम्हें दे देता हूँ। तो क्या हुआ, किसान ने क्या बोला कि मुझे इतनी देर मेरा काम रोकना पड़ेगा, एक काम करो तुम ही ले आओ। राजा को वो किसान बोलता है, अच्छा ऐसा करो तुम अपनी, क्या हुआ, अच्छा ऐसा करो तुम अपनी पत्नी को रथ के पास भेज दो, वह हम मेरी पत्नी पत्नी से बैल ले आओ, बैल लाए, बैल ले आएगी। क्या है, तो राजा ने बोला कि तुम ये तुम्हारी पत्नी को मेरी, मेरे रथ के पास भेज दो, वहाँ मेरी पत्नी से, वह मेरी पत्नी से पत्नी बेल लाएगी। ठीक है, अब तक मैं तुम्हारे हल में, तब तक मैं तुम्हारे हल में जोतूंगा। तो यहाँ पे राजा बताता है कि तुम्हारी पत्नी है उसको मेरी पत्नी के पास भेज दो, वहाँ बेल का आगे मेरी पत्नी है और वो मेरी पत्नी है, वो बेल मंगवा देंगे। ठीक है, किसान इस बात पर राजी हो गए और तब तक मैं तुम्हारे यहाँ पे बेल की जगह पे जुट जाता हूँ। राजा भोज हल में जुट गए और किसान की पत्नी रथ के पास चली गई। उसने रानी को सारी बात बता दी। रानी ने पूरी तरह बात सुनी, कहा तुम्हारा बैल तो कमजोर होगा, वह हमारे बैल का साथ नहीं दे सकेगा, इसलिए तुम दोनों ही बैल ले जाओ। किसान की पत्नी दोनों बैल लेकर खेत पहुंची। किसान बहुत प्रसन्न हुआ। राजा भोज ने कहा, अगर कभी भी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आ जाना। कहकर राजा भोज ने उसने अपना परिचय दिया तो किसान बहुत शर्मिंदा हुआ। तो क्या हुआ कि राजा जैसा है पत्नी भी उसकी ऐसी ही है। क्या बोला उसकी पत्नी ने, किसान की पत्नी ने सब सारी बात बताई। तो उसकी पत्नी ने क्या बोला कि एक बेल तो तुम्हारा बेल तो कमजोर है, तो ये मेरे बेल से काम नहीं करवा सकता, क्योंकि वैसा करो कि मेरे दोनों बेल ले जाओ तो काम अच्छा होगा। तो क्या हुआ कि दोनों बेल उसने दे दिए। फिर वापस राजा है उसने कहा कि कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आ जाना। तभी किसान को पता चलता है कि ये राजा है। ठीक है, आगे देखते हैं।
उसने राजा से बार बार क्षमा मांगी। राजा प्रसन्न होकर वापस चले गए। उस बार उस किसान के खेत में बहुत अच्छी फ़सल हुई। उसके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। जब उसने देखा कि खेत के जितने हिस्से को राजा ने भोज, राजा भोज ने जोता था, उसमें मोती उगे थे। बाकी के हिस्से में उम्दा किस्म के गेहूँ उगे थे। तो देखा कि आ, किसान को जब पता चला कि आ, उसके बैल की जगह पे राजा भोज थे तो वो बहुत शर्मिंदा हुआ और बार बार माफ़ी मांगने लगा। पर राजा प्रसन्न होकर वापस चले गए और किसान ने खेत में फ़सल हुई तब वो आश्चर्यचकित हो गए। क्यों? क्योंकि जिस, जितने में उसने जो भी दाने बोए थे, वहाँ पे बहुत बढ़िया तरह के गेहूँ की फ़सल हुई थी और जहाँ पे राजा ने जो भी दाने बोए थे, वहाँ पे क्या हुआ कि मोती निकले हैं, ठीक है? किसान बहुत प्रसन्न हुआ। किसान ने सारे मोती इकट्ठे किए और राजा भोज के पास जा पहुँचा। उसने सारे मोती राजा को, राजा के चरणों में रख दिए और राजा को सारा किस्सा कह दिया। तो क्या हुआ कि वो सारे मोती है वो राजा को देने के लिए राजा भोज के पास चले गए, सारा किस्सा बता दिया। राजा ने कहा, ये मोती तुम्हारे खेत में उगे हैं, उस पर तुम्हारा हक है, इन्हें तुम्हें अपने अधिकार में रखो। नहीं महाराज, यह आपके परिश्रम का प्रताप है, इसलिए मैं इन्हें नहीं ले सकता। मेरी प्रार्थना है कि आप इन्हें राजकोष में जमा कर दीजिए और गरीबों में भलाई के लिए बांटे। किसान ने प्रार्थना की। किसान की बात सुनकर राजा बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने मोती स्वीकार कर लिए। तो देखा ना कि ये सामान्य किसान है, वो भी कितना अपने काम में इतना प्रामाणिक है, ठीक है ना, कि जितने भी राजा ने जो भी बोया था वहाँ से जो भी मोती मिले तो वो तुरंत राजा का हिस्सा देने के लिए आ गया। और राजा ने भी कहा कि वे तुम्हारे ही है। तो किसान ने बहुत बड़ा दिल करके कह दिया कि ये जो भी आ, मोती है वो सारे गरीबों में बांट दीजिए। तो यही सच्चे आदमी की निशानी होती है, जैसा राजा है वैसी प्रजा है, ठीक है ना। राजा भोज बहुत बड़े दयालु है, पराक्रमी है, ठीक है। यह बात यहाँ से पता चलती है। तो यहाँ पे ये पाठ भी पूर्ण होता है। जय हिंद, अस्तु।